हेलो ऑल, नमस्ते, बहुत बहुत स्वागत है आपका Niku Choudhary vlogs में। सबसे पहले मैं सभी को thanks कहना चाहूँगी मेरी वीडियो को इतना ज़्यादा प्यार देने के लिए। और एक बात और दोबारा से कहना चाहूँगी कि देखिए, आप कमेंट कर रहे हैं, अच्छी बात है, लेकिन कुछ ऐसी लैंग्वेज ना लिखिए जो किसी को अंदर से हर्ट कर जाए, यानी कि ज़्यादा बुरा किसी को लग जाए। अपनी राय पेश करना अच्छी बात है, जैसे हम करते हैं और विद प्रूफ करते हैं। अब जिनको ये कमेंट्स गलत लगते हैं या झूठे लगते हैं तो भाई उनका तो हम क्या ही कर सकते हैं, वो तो अंधभक्त हो सकते हैं, फिर उनके लिए कुछ नहीं कर सकते। लेकिन जो ये चीज़ें समझ रहे हैं, वो जो चीज़ें जान रहे हैं, वो अगर किसी को गंदा बोल रहे हैं किसी दूसरे के बारे में, तो वो भी चीज़ें भी अच्छी नहीं हैं। तो आप थोड़ा सा अपनी लैंग्वेज को थोड़ा सा अच्छी तरीके से अगर बोलेंगे तो हमें भी देखने में, रिप्लाई करने में अच्छा लगेगा, हम भी उसको मोटिवेट करेंगे आपको उन चीज़ों के लिए। बट अगर यहाँ किसी की लैंग्वेज गंदी होगी, देखो हम भी उस पर रिप्लाई नहीं कर पाएंगे और मजबूरन वो कमेंट्स हमें डिलीट करने पड़ेंगे। क्योंकि अगर हम यहाँ पर किसी के गंदे कमेंट्स का जो है कि अपने बेटे के लिए कोई गंदा बोल रहा है, अपने पापा के लिए कोई गंदा बोल रहा है, किसी के लिए भी गंदा बोल रहा है, अगर हम उनके खिलाफ आवाज़ उठा रहे हैं और वही चीज़ें अगर गलती हम कर दें, हम वो चीज़ें यूज़ करें, हम वो लैंग्वेज यूज़ करें, तो ये एक गलत चीज़ हो जाएगी, क्योंकि गलत को रोकने के लिए गलत नहीं किया जाता। चलिए यहाँ पर मैं एक कमेंट पिन करती हूँ, जिस कमेंट के बारे में डिस्कशन करेंगे और जिस कमेंट के बारे में आगे बताएंगे। आपको याद होगा कि जो लखन के जो भाई है riskyRickyy, उनका भी खुद का अपना एक यूट्यूब चैनल था जिसको वो अभी नहीं चला रहे हैं, वीडियोस नहीं चला डाल रहे हैं। जो lakhneet फैमिली की जो कंट्रोवर्सी हुई थी उसके बाद में उन्होंने वीडियोस डालना शुरू किया है। लेकिन अभी रिसेंटली वो भम्मू के व्लॉग्स में दिखने लगे हैं और भम्मू को काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट भी करते हुए नज़र आ रहे हैं और मस्ती भी करते हुए नज़र आते हैं कहीं ना कहीं, क्योंकि भम्मू के ऊपर काफ़ी ज़्यादा टारगेट आ रहा था अपनी बेटी को लेकर, तो वो गए उनके पास में, उनको वीडियो में भी लिया दिखाने के लिए कि नहीं भाई इतना भी कुछ ऐसा नहीं है जितना आप लोगों को लग रहा है, सब ठीक है, वो हमारे साथ में ठीक है, वो हमारे साथ भी ठीक बिहेव करती है। इसके अलावा और भी बहुत चीज़ें हुई है। रिक्की जो है वो कमेंट सेक्शन में लोगों को रिप्लाई भी करता हुआ नज़र आ रहा है और कई बार रूड लैंग्वेज भी यूज़ करता हुआ नज़र आता है, कई बार अपने मम्मी पापा को सपोर्ट करता हुआ नज़र आता है, कई बार किस चीज़ के लिए होता है। और देखिए वो सपोर्ट करेगा क्योंकि वो उनका बेटा है, जहाँ उनको हर्ट होगा, बुरा लगेगा, वो उनको सपोर्ट करेगा। और वो सपोर्ट कर रहा है किसके खिलाफ, जो लोग उनको गंदे कमेंट कर रहे हैं या अपनी लैंग्वेज में गंदे कमेंट कर रहे हैं। लेकिन इतना ज़रूर रिक्की को सोचना चाहिए कि आपके फादर जो लैंग्वेज यूज़ कर रहे हैं, अगेन मैं एक बात कहना चाहूँगी जो मैंने पहले भी कहा था कि कमेंट कौन करता है हमें नहीं पता होता, क्या उनकी आईडी से कोई और कमेंट कर रहा है या वो खुद कमेंट कर रहा है, उनकी टीम से वो कुछ कहते हैं गुस्से में और टीम वाले गुस्से में इस तरीके के कमेंट करते हैं, कुछ नहीं पता कि वो कमेंट कौन कर रहा है। लेकिन जो भी लैंग्वेज सामने आ रही है वो बहुत ही ज़्यादा रूड है, गलत है और गंदी है।
जिनके हम यही बोलते हैं कि भाई थोड़ी अगर आप अपनी लैंग्वेज को थोड़ा अच्छा करेंगे तो लोगों का सपोर्ट जो आपको मिलेगा वो आप खुद देखेंगे कि हाँ भाई लोग सपोर्ट कर रहे हैं। और एक बात और कहना चाहूँगी मैं, जिन लोगों के लग रहा है कि हम एक तरफा एक इंसान को गलत ठहरा रहे हैं, नहीं, ज़रूर कुछ ना कुछ ऐसा है जो गलती दोनों तरफ से हुई है, इसी वजह से ये बातें इतनी बड़ी है। और रिक्की का जो ये कमेंट है जिसको मैं अभी पढ़ूंगी यहाँ पर, उस कमेंट से कुछ बातें यहाँ क्लियर हो रही है जो कि आप भी समझ पाएंगे। पहले कमेंट पढ़ते हैं। पहले आप आईडी देख लीजिएगा और उनके सामने लगा टिक देख लीजिएगा, फिर आगे लोग बोलते हैं कि झूठे कमेंट आप डाल रहे हो, तो उनके लिए ये आई ओपनर है। प्रॉब्लम ये है कि लोग चाहते हैं जिसको वो सही सुनना चाहते हैं मैं उसको सही बोलूं, बट मैं यहाँ किसी को सही गलत बोलना नहीं आया क्योंकि सही कोई नहीं है। और कुछ लोग कहते हैं कि आप तो लक्ष्मण हो, अरे तो क्या अपने मम्मी पापा को मार दूं? लक्ष्मण जी का काम क्या बस यही है कि अगर राम जी गलत है तो भी सही बोल बोले नहीं। लक्ष्मण जी ने राम जी तक को राम जी तक से लड़ाई कर ली थी जब उन्होंने अपनी अग्नि परीक्षा की बात की थी। और मैं ये नहीं कह रहा कि यहाँ राम जी गलत है और पाई सही है, हंड्रेड बार बोल रहा हूँ, फिर बोल रहा हूँ, दोनों की गलती है और दोनों जानते हैं, बट दोनों को ये नहीं दिख रहा है कि भाभी और मम्मी इनकी लड़ाई में टारगेट हो रही है सबसे ज़्यादा। अब रिक्की के इस कमेंट से एक चीज़ क्लियर हो रही है कि जो झगड़ा हुआ है वो पाई और लक्की के बीच में हुआ है, यानी कि लक्ष्मण सॉरी लखन के बीच में हुआ है। और जो झगड़ा हुआ है उनमें शायद इन लोगों की ज़्यादा बहस हुई है, ज़्यादा बातें बढ़ी है, जिस वजह से ये चीज़ें इतनी ज़्यादा बढ़ गई है। लेकिन क्या हो रहा है सोशल मीडिया पर कि सोशल मीडिया पर कहीं पाई की गलती निकाली जा रही है, कहीं bhammu की, कहीं लखन की, कहीं Neetu की, कहीं सैंडी की। तो ये चीज़ें जो गलत गलत आ रही है ना, इसमें सबसे ज़्यादा इफेक्ट bhammu और Neetu का पड़ रहा है, क्योंकि जहां एक तरफ Neetu की परवरिश पे कभी सवाल उठाए जाते हैं, Neetu के लिए गलत बोला जाता है, वो पाई भी बोलते हैं और उनके जो फेवर करने वाले हैं वो भी बोलते हैं और उनको पाई सपोर्ट भी करते हैं। वहीं दूसरी तरफ bhammu के सास होने पर सवाल उठाया जाता है कि bhammu घमंडी है, bhammu गलत सास है, bhammu ये नहीं करती, bhammu बहुओं में फ़र्क करती है। कहीं सैंडी पर सवाल उठाया जाता है कि सैंडी के आने की वजह से ये सब चीज़ें हो रही है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। तो क्या है ना कि कुछ रिश्ते हैं वो बदनाम होते हैं, भले ही सबके साथ में ऐसा ना हो, लेकिन वो रिश्तों का नाम बदनाम है। जैसे कि सास बहू का नाम बदनाम है जितना ससुर और बहू का नहीं है, देवरानी जेठानी का नाम बदनाम है, तो ये जो बदनाम रिश्ते होते हैं ना, उनसे ऐसा लगता है कि अगर किसी घर में झगड़ा हुआ है तो वो बहू की वजह से ही हुआ है या सास की ही वजह से हुआ है, उनको सबसे ज़्यादा टारगेट कर दिया जाता है, भले ही रीज़न कोई भी हो। लेकिन मैं यहाँ पर एक बात कहना चाहूँगी, हम यहाँ किसी को जज नहीं करें कि किसकी गलती है, किसका कौन सही है। हम यहाँ पर सोशल मीडिया पर जो हुआ है उसके हिसाब से लोगों को ये कह सकते हैं कि भाई जो सोशल मीडिया पर गंदगी मचाने की जो शुरुआत की थी, अपनी लैंग्वेज को जो गंदा किया था, वो पाई ने किया था। ये शब्द नहीं होते हैं बोलने के जो उन्होंने बोले हैं, मेरे यूरिन से पैदा हुआ है, वो तो मेरे यूरिन से पैदा हुआ है, आप सब उसके गुलाम हो, यानी कि आप मेरे यूरिन के गुलाम हो, यानी कि जो लखन को तो टारगेट कर ही रहे हैं, उनके मतलब सपोर्टर को भी इतना गंदा गंदा, आप लोग गुमराम हो, आपके माँ बापों ने, ने ये नहीं किया वो नहीं किया, आप ऐसे रहोगे ज़िंदगी भर गुलाम रहोगे, आप कुछ नहीं कर सकते। मतलब कि इस चीज़ से यही झलक रहा है कि इतना ज़्यादा घमंड। और कहीं ना कहीं अभी दो तीन दिन से जब से लखन ने ये चीज़ें खोलनी शुरू की है, पाई शांत है, पाई कुछ नहीं बोल रहे, क्योंकि शायद उनको भी समझ में आ, आ गया है ये चीज़ कि उनकी बहुत ज़्यादा किरकिरी हो चुकी है अपनी लैंग्वेज की वजह से सोशल मीडिया पर। और आपको एक बात और बता दूं कि लोगों को धमकियां भी दी जाती है, इतना ही नहीं इनके जो फॉलोवर्स हैं, इनको सपोर्ट करने वाले हैं, वो भी आके हम लोगों को ये धमकी देती है, अगर मेरा मैसेज डिलीट किया ना तो देख लेना ये कर दूंगा, अगर मेरा मैसेज डिलीट किया ना, मैंने स्क्रीनशॉट रखा, और ये इनके सपोर्टर करते हैं, ये तो करेंगे वो एक अलग चीज़ है। क्योंकि यहाँ पर मैं सच बताऊँ, मुझे, मैं किसी एक को जज करने हम लोग यहाँ नहीं बैठे हैं, और मैं यही कहूँगी आप लोगों से कि जो सोशल मीडिया पर दिख रहा है उस चीज़ के हिसाब से जज करें, ना कि जब सैंडी यहाँ कुछ करती हुई दिखाई दे रही है हम उसको यहाँ पर आके जज नहीं कर सकते। एक कमेंट मेरे पास में आया कि आप तो ज़बरदस्ती पाई bhammu सैंडी को गलत ठहराने में लगे हुए हैं, आपने तो पैसे खाए हुए हैं लक्ष्मण की तरफ से। तो मैडम आप अंधभक्त हैं, हम नहीं हैं। हमें जो दिख रहा है, जो बोल रहे हैं वही बोलते हैं और वही बोलेंगे। अगर आपको पैसे दिए गए हैं कमेंट करने के लिए तो उसमें हमारी गलती नहीं है कि आपकी आंखों पे पैसों की पट्टी बांध दी गई है, क्योंकि अगर आप हम पे ये क्लेम लगा सकते हैं कि हमें पैसे मिले हुए हैं तो सबसे पहले तो क्लेम आप पे जा रहा है, क्योंकि आप अंधभक्तों की तरह कुछ भी कमेंट कर रहे हैं। अगर आपको इतना ही जज कर रहा है तो पहले से लेके अब तक की वीडियो देखें। उनका कहना ये भी था कि हम झूठे प्रूफ बना रहे हैं, झूठे कमेंट्स दिखा रहे हैं। अरे कुछ तो शर्म करो। मतलब एक बात बताओ, ये चीज़ें जो सोशल मीडिया पर सब देख रहे हैं, सबके झूठे कमेंट बना बना के डाल रहे हैं, और अगर झूठे कमेंट्स आ रहे हैं तो क्यों फैमिली वाले आकर एक्सप्लेन नहीं करते कि झूठे कमेंट्स हैं?
तो इसलिए थोड़ा सोच समझ के दिमाग लगा के कमेंट करो, इतना भी क्या अंधभक्त होना कि जो बिल्कुल ही पागल हुए जा रहे हो। अगेन मैं ये कहूँगी कि किसी एक के लिए हेट नहीं फैलाओ, और ठीक है जो गलत है उसको गलत कहो, जो सही है सही कहो, लेकिन अपनी लैंग्वेज अगर आप भी उनके तरीके से ख़राब कर देंगे तो फिर इस, इस जो चीज़ है ना इसका कोई सोल्यूशन नहीं निकलेगा। चलिए हम करते हैं वीडियो को यहीं पे एंड, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.